Hello guys, welcome to A chemistry. आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करने जा रहे हैं एक नया चैप्टर hydrocarbons. तो सबसे पहले हम इसका इंट्रोडक्शन देखेंगे कि hydrocarbons क्या होता है, फिर जो है इसका सोर्सेज देखेंगे कहाँ कहाँ से हम hydrocarbons को प्राप्त कर सकते हैं, और फिर इसका जो है क्लासिफिकेशन करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं hydrocarbons का इंट्रोडक्शन। तो hydrocarbons क्या होता है, सबसे पहले hydrocarbons क्या होता है ये जानते हैं। तो hydrocarbons हम उस कंपाउंड को बोलेंगे जिसमें कार्बन एंड हाइड्रोजन प्रेजेंट हो। तो <clears throat> चलो देखते हैं, compound containing carbon and hydrogen, मतलब वो कंपाउंड जिन जिसमें कार्बन एंड हाइड्रोजन <clears throat> प्रेजेंट हो तो उन्हें hydrocarbons कहा जाता है। ठीक है, तो एक हो गया हाइड्रोजन एंड एक हो गया कार्बन। हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर वन होता है और कार्बन का होता है छः। कोई भी कंपाउंड में अगर दोनों एलिमेंट प्रेजेंट हो तो उन्हें हम hydrocarbons कहेंगे। ठीक है, अब जो है इसका सोर्स देखते हैं कि कहाँ कहाँ से हम hydrocarbons को प्राप्त कर सकते हैं। तो सोर्सेस ऑफ hydrocarbons, अब इसका सोर्सेज कौन कौन से हैं वो देखते हैं। तो सबसे पहला सोर्स है इसका नेचुरल गैस है, नेचुरल गैस हो गया। आ, उसके बाद जो है कोल हो गया एंड पेट्रोलियम। पेट्रोलियम से भी हमें hydrocarbons प्राप्त होता है। ठीक है, तो एक तो हो गया नेचुरल गैस, दूसरा हो गया coal and petroleum etcetera. Okay, अब जो है इसका हम क्लासिफिकेशंस देखते हैं कि hydrocarbons को कितने कैटेगरीज में बांटा गया है। ठीक है, तो चलिए इसका क्लासिफिकेशन स्टार्ट करते हैं। Classification of hydrocarbon, classifications of hydrocarbon.
Hydrocarbons को मेनली तीन पार्ट्स में कैटेगराइज किया गया है। कितने पार्ट्स में क्लासिफाइड किया गया hydrocarbons को? तीन पार्ट्स में। तो <clears throat> सबसे पहला जो है सैचुरेटेड hydrocarbons, सैचुरेटेड hydrocarbons. दूसरा हो गया आपका अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन एंड तीसरा हो गया एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन, एरोमेटिक hydrocarbons. तो hydrocarbons को तीन पार्ट में क्ला, क्लासिफाइड किया गया है। एक तो हो गया सैचुरेटेड hydrocarbons, दूसरा हो गया आपका अनसैचुरेटेड एंड तीसरा हो गया एरोमेटिक hydrocarbons. तो चलिए हम सबसे पहले फर्स्ट पढ़ते हैं सैचुरेटेड hydrocarbons कि सैचुरेटेड hydrocarbons किसको बोला जाता है। इसको हम रफ करते हैं, फिर जो है आगे चलेंगे। पहला है सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, कि सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन हम किसको बोलेंगे। तो इसका सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है, they have a carbon carbon single bond. मतलब सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में कार्बन कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड होगा। कहीं भी अगर सैचुरेटेड hydrocarbons होगा तो यानी उसमें से carbon carbon single bond present होगा। ओके, तो चलिए देखते हैं अब <clears throat> कि सैचुरेटेड hydrocarbons का एग्जाम्पल क्या क्या है। तो सबसे पहले सैचुरेटेड hydrocarbons को भी आ, दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। यहाँ पे सैचुरेटेड hydrocarbons लिखो, सैचुरेटेड को भी आ, दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। एक तो हो गया आपका open chain saturated hydrocarbon and एक हो गया closed chain chain saturated hydrocarbon, saturated hydrocarbon. Okay, तो ओपन चेन सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन अब किसको बोलेंगे? तो ओपन चेन सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में आपका हो आ गया अल्केन, ओपन चेन में स्ट्रेट चेन जैसे कि हो गया, और इसका जनरल फार्मूला हो गया, general formula C N H two N plus two. जैसे एग्जाम्पल ले लो तो एग्जाम्पल आ जाएगा आपका methane C H four C two H six. यहाँ पे ना <clears throat> अच्छा एन, एन का वैल्यू लिखो, where N equal to one two three dot dot dot. Okay, तो अगर एन का वैल्यू वन लेंगे तो फिर, आ, मीथेन बनेगा सी एच फोर, अगर टू लेंगे सी टू एच सिक्स बनेगा, इसी तरह से आगे होगा एक्सेट्रा, और भी एग्जाम्पल ले सकते हैं। ओके, तो ये हो गया आपका, आ, सैचुरेटेड अल्केन का एग्जाम्पल्स। अब सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स में आ, ये अल्केन ले लिए, ओपन चेन सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स में अल्केन आ गया, जिसका general formula C N H two N plus two हो गया, और where N equal to one two three. और इसका एग्जाम्पल में मीथेन ले लिए, इथेन ले लिए, प्रोपेन, ब्यूटेन, ए टी सी, बहुत सारे एग्जाम्पल ले सकते हैं। अब जो है क्लोज्ड चेन सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में हम क्या लेंगे, तो होगा तो इसमें भी कार्बन कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड ही होगा। यहाँ पे ये दिखा दो, मतलब कार्बन जो है हमेशा सिंगल बॉन्ड के थ्रू अटैच रहेगा एल्केन में। ओके, और क्लोज्ड चेन सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन सब क्या होता है, तो क्लोज्ड चेन सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स में जो है इसमें कम से कम तीन, अ, कार्बन प्रेजेंट होगा, क्योंकि तीन कार्बन, तीन से कम वाले कार्बन तो रिंग का फॉर्मेशन करेगा ही नहीं, तो वो क्लोज्ड चेन, अ, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स में नहीं आएँगे। ठीक है, तो यहाँ पे अगर क्लोज चेन सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स लेंगे तो उसके लिए मिनिमम, आ, तीन कार्बन लेके चलेंगे। <clears throat> तो ये आपका एग्जाम्पल हो गया किसका, क्लोज चेन सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन का। यहाँ पे ये कार्बन को रिप्रेजेंट कर रहा है, यहाँ पे ये कुछ है ऐसे है C H two C H two, मतलब तीन C H two single bond के थ्रू अटैच्ड है। ओके, एग्जाम्पल जैसे ये साइक्लोप्रोपेन हो गया, यहाँ पे साइक्लोब्यूटेन, साइक्लोब्यूटेन। ओके, तो ये हो गया आपका सैचुरेटेड। सैचुरेटेड को हमने क्या किया, तो सैचुरेटेड को हमने दो पार्ट्स में बांटा। सबसे पहले तो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड्स होता है। उसके बाद सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन को हमने दो पार्ट्स में बांट दिया, एक तो open chain saturated hydrocarbon and closed chain saturated hydrocarbon. Open chain saturated hydrocarbon के अंतर्गत अल्केन आता है, जिसका, आ, जनरल फार्मूला होता है C N H two N plus two, where N equal to one two three ले सकते हैं। और इसके एग्जाम्पल में आगे अगर एन का वैल्यू हम वन ले रहे हैं तब जो है आपका फॉर्मूला बन रहा है कुछ ऐसा सी एच फोर। ओके, अगर एन का वैल्यू टू ले रहे हैं तब इथेन बन रहा है सी टू एच सिक्स, इसका नाम लिख लो मीथेन। ये हो गया आपका इथेन। ओके, ये इथेन हो गया। तो ये था आपका ओपन चेन सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। और क्लोज चेन सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स में हमने एग्जाम्पल ले लिया cyclopropane, cyclobutane etcetera etcetera. Okay, तो चलिए अब इससे आगे हम पढ़ते हैं अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स। इसको हम रफ करते हैं, फिर अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स बताएंगे। अब दूसरा पढ़ते हैं अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स क्या हो गया? अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन मतलब नाम से ही लग रहा है, मतलब अनसैचुरेटेड मतलब इसको और सैचुरेट किया जा सकता है। तो अनसैचुरेटेड में आपका आ जाएगा मल्टीपल बॉन्ड्स। इसका सबसे पहला पॉइंट लिखो, they have carbon carbon multiple bond, multiple bond. Okay, इसमें जो है कार्बन कार्बन, अ, के बीच जो है मल्टीपल बॉन्ड होगा, मतलब एक से ज़्यादा बॉन्ड होगा, वो डबल बॉन्ड भी हो सकता है और ट्रिपल बॉन्ड भी हो सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स को भी हमने दो पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं। अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स, एक तो हो जाएगा आपका ओपन चेन Open chain unsaturated hydrocarbon और एक हो जाएगा closed chain unsaturated hydrocarbon. Okay, एक हो गया open chain unsaturated hydrocarbon and a closed chain unsaturated hydrocarbon. अब ओपन चेन अनसैचुरेटेड hydrocarbon के कार्बन में आपका आ जाएगा अल्कीन, एल्कीन मतलब कार्बन कार्बन के बीच डबल बॉन्ड होगा। ओके, तो एल्कीन का जनरल फॉर्मूला होता है आपका C N H two N. क्या होता है general formula? C N H two N. And alkyne, sorry इसका एग्जाम्पल दे देता है, एग्जाम्पल ले लो आप इसका। तो इसमें अल्कीन में <clears throat> जो है मिनिमम टू कार्बन्स होना चाहिए, तभी तो वो डबल बॉन्ड का फॉर्मेशन करेगा या फिर ट्रिपल बॉन्ड का फॉर्मेशन करेगा। तो यहाँ पे अल्कीन में हम ले लेते हैं, यहाँ पे अगर दो लेते हैं, यहाँ पे नंबर ऑफ कार्बन दो लेते हैं, तो यहाँ पे फॉर्मूला बनेगा सी टू एच फोर। इसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा बनेगा, यहाँ पे दो एच लगा दो, इधर भी दो एच, ये हो गया इथीन। ठीक है, और दूसरा ले लेते हैं हम ओपन चेन अनसैचुरेटेड hydrocarbon में, में आपका अल्काइन, एल्काइन इसमें होता है, आ, कार्बन कार्बन के बीच ट्रिपल बॉन्ड होता है। ये हो गया एल्काइन। इसका जनरल फॉर्मूला होता है आपका, <clears throat> जनरल फॉर्मूला होता है इसका C N H two N minus two. Okay, example हो गया। एग्जाम्पल हम क्या ले लेते हैं यहाँ अल्काइन में <clears throat> अगर नंबर ऑफ कार्बन टू ले लें तो यहाँ पे क्या आ जाएगा सी टू एच टू। ओके, इसका स्ट्रक्चरल फार्मूला <clears throat> खींचे तो दो कार्बन जो है ट्रिपल बॉन्ड से जुड़ा होगा और एक हाइड्रोजन, एक हाइड्रोजन लगा दो। ओके, तो ये हो गया आपका इथाइन।
तो ओपन चेन अनसैचुरेटेड hydrocarbon के कार्बन में आ गया आपका अल्कीन एंड अल्काइंस। तो अल्कीन का जनरल फार्मूला होगा C N H two N और इसका एग्जाम्पल में ले लिया हम इथीन, इथीन हो गया। और एग्जाम्पल दिखा देते हैं, मान लो propene, C H three C H double bond C H two, ये हो गया प्रोपीन, प्रोपीन, ओके। और अल्काइन में हो गया आपका, इसका अल्काइन का जनरल फार्मूला होता है, आ, C N H two N minus two, okay. Example हो गया इसका सी टू एच टू मतलब इथाइन। इसका स्ट्रक्चरल फार्मूला होता है ये कार्बन इसका और ये कार्बन के बीच में जो है दोनों कार्बन के बीच, अ, ट्रिपल बॉन्ड होगा और दोनों कार्बन से एक एक हाइड्रोजन अटैच्ड होगा, ये हो गया इथाइन। तो ये हो गया आपका ओपन चेन, अ, अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स। अब जो है पढ़ते हैं हम क्लोज्ड चेन अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स। तो क्लोज्ड चेन अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स का, अ, कार्बन्स में आपका एग्जाम्पल ले लेते हैं। इसमें तो सबसे पहले तो कम मिनिमम तीन कार्बन लेना पड़ेगा मुझे, और कहीं पे एक जगह डबल बॉन्ड दिखा दो या फिर ट्रिपल बॉन्ड दिखा दो। मान लो ये ले लिए साइक्लो ब्यूटाइन ले लिए, ये क्या है साइक्लोप्रोपेन, साइक्लोप्रोपेन, ये क्या हो गया साइक्लो ब्यूटाइन, साइक्लोब्यूटाइन। अब देखो ये क्या है, तो आपको ये जो है कुछ ऐसा स्ट्रक्चर होता है इसका, C H two, C H two और ये C H two, sorry C H two नहीं होगा, यहाँ पे सी एच डबल बॉन्ड है। और जैसे अल्काइन है तो यहाँ पे हो जाएगा कुछ ऐसा स्ट्रक्चर, यहाँ पे आ, कार्बन है, सॉरी ये कार्बन हो गया, कार्बन सिंगल बॉन्ड के थ्रू है C H two, C H two और इसके साथ जो है एक कार्बन है और फिर ट्रिपल बॉन्ड के थ्रू ये कार्बन के साथ जुड़ा है। ओके, तो ऐसा होता है इसका स्ट्रक्चर। तो ये हो गया आपका साइक्लोप्रोपेन एंड साइक्लोब्यूटाइन।
तो ये था आपका अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स। तो मेनली अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स उसको बोलते हैं जिसमें कि कार्बन कार्बन के बीच में मल्टीपल बॉन्ड्स हो, बॉन्ड हो। तो ये जो है दो टाइप्स में, टाइप्स का होता है। एक तो अनसैचुरेटेड आपका ओपन चेन वाले हो गए, एक क्लोज चेन वाले। ओपन चेन वाले में आ गया आपका अल्कीन एंड अल्काइंस। अल्कीन का जनरल फार्मूला होता है C N H two N and example ले लेते हैं ethene, propene, butene etcetera. And alkyne वाले में आ जाएगा आपका ये रहा अल्काइन वाले। अल्काइन का जनरल फार्मूला क्या होता है ना, C N H two N minus two. और इसका एग्जाम्पल ले ले तो इथाइन हो गया, जैसे ethyne, propyne, butyne, Y N E आता है इसमें, ओके। और क्लोज्ड चेन वाले का एग्जाम्पल में आ, क्या लिया, साइक्लोप्रोपेन, प्रोपाइन, सॉरी यहाँ पे साइक्लोप्रोपीन डबल बॉन्ड है ना, तो साइक्लोप्रोपीन होगा। एंड ये तो ठीक है साइक्लोब्यूटाइन, ओके। तो ये हो गया अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। अब जो है एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स पढ़ते हैं। सबसे पहले इसको रब करते हैं, फिर एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन बताएंगे, ओके। दो हमने पढ़ लिया, saturated hydrocarbon and unsaturated hydrocarbon. तीसरा पार्ट वो था आपका एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स। तो एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स अब पढ़ लेंगे। तीसरा था एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन। अब हम पढ़ेंगे कि एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन क्या होता है। तो एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स में आ, सबसे फर्स्ट पॉइंट इसका लिखो, they contains at least at least one hexagon one hexagonal ring with alternate double bond, alternate डबल बॉन्ड। मतलब कह रहा है एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स के लिए <clears throat> कम से कम एक हेक्सागोनल रिंग होना चाहिए और उसमें अल्टरनेट डबल बॉन्ड होना जरूरी है। ओके, तो एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स के लिए आपने समझ गया कि एक हेक्सागोनल रिंग जो है डबल अल्टरनेट डबल बॉन्ड के साथ होना चाहिए। तो इसका जो है एग्जाम्पल हो गया आपका, जैसे बेंजीन ले लो, बेंजीन देखो एरोमेटिक सिक्स मेंबर्ड रिंग है, ओके, और अल्टरनेट डबल बॉन्ड है। बेंजीन हो गया एग्जाम्पल में आपका, मिथाइल बेंजीन हो गया, इथाइल बेंजीन हो गया, ओके, ये हो गया बेंजीन, ये हो गया मिथाइल बेंजीन। बेंजीन जिन्हें टॉलुइन भी कहा जाता है, ओके, एंड, uh, ये हो गया इथाइल बेंजीन। इथाइल बेंजीन ये जो है आपका, <clears throat> ये इसको यहाँ पे अगर समझ में नहीं आ रहा है सी एच थ्री लगा दो और यहाँ पे सी एच टू या फिर ऐसे लिख दो सी टू एच फाइव, ये हो गया, ये हो गया इथाइल बेंजीन। ओके, तो ये आपका एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स, ये था एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स। तो चलिए अब इसको रब करते हैं, फिर इससे आगे पढ़ेंगे। तो पूरा बेसिक था जो कि टेंथ क्लास में भी अच्छा से दिया हुआ है और आप लोग पढ़े ही होंगे। अब इससे आगे हम स्टार्ट करते हैं। तो चलिए गाइस अब हम एल्केन पढ़ते हैं। क्या पढ़ेंगे? Alkane. Alkane is also known as a paraffins. Paraffins because because their low reactivity, लो रिएक्टिविटी। एल्केन को पैराफिन्स भी कहा जाता है। अब क्यों कहा जाता है वो अभी समझते हैं। अब सबसे पहले तो हम पैराफिन्स का मीनिंग समझेंगे कि पैराफिन्स होता क्या है। ओके, तो ये <clears throat> पैरा वर्ड जो है आपको पेरियम से लिया गया है, पेरियम जिसका मतलब होता है लिटिल। ओके, एंड एफिन्स, एफिन्स, एफिन्स का मतलब होता है, एफिन्स का मतलब होता है रिएक्टिविटी। एफिन्स का मतलब होता है रिएक्टिविटी। तो पैरा मतलब <clears throat> हो गया आपका लिटिल एंड एफिन्स मतलब रिएक्टिविटी, तो पैराफिन्स। तो एल्केन को हम लिख सकते हैं <clears throat> लिटिल रिएक्टिविटी, मतलब बहुत कम रिएक्टिव होता है, लो रिएक्टिव लिख सकते हैं, ऐसे बोल सकते हैं। तो एल्केन को हम क्या लिख सकते हैं, लो रिएक्टिविटी। एल्केन जो है बहुत कम रिएक्टिव होता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका पैराफिन्स का आ, मतलब समझ में आ गया होगा। ओके, तो अब जो है इसका हम जनरल फार्मूला लिखते हैं एल्केन का। एल्केन का जनरल फार्मूला होता है आपका C N H two N plus two where n equal to one two three etcetera. Okay, और इसका एग्जाम्पल हो जाएगा, क्या होगा एग्जाम्पल, अगर एक लेंगे एन का वैल्यू तो यहाँ पे सी एच फोर हो जाएगा, अगर दो ले लें एन का वैल्यू तो सी टू एच सिक्स, तीन लें तो C three H eight etcetera. Okay, तो ये हो गया आपका एल्केन का जनरल फार्मूला और ये एग्जाम्पल। ओके, तो यहाँ से फिर जो है हम स्टार्ट करते हैं अब इसका स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर ऑफ अल्केन। इसको थोड़ा मिटा देते हैं, यहीं पे हो जाएगा फिर। तो अब हम देखते हैं कि अल्केन का स्ट्रक्चर कैसा होता है, ठीक है। तो स्ट्रक्चर ऑफ अल्केन अब देखते हैं।
Structure of alkane. तो एल्केन में जो है जितने भी कार्बन होते हैं सब सिंगल बॉन्ड के थ्रू अटैच्ड होते हैं, मतलब सिंगल बॉन्ड के थ्रू ही जुड़े होते हैं एल्केन में। तो इसका स्ट्रक्चर आपका टेट्राहेड्रल हो जाएगा। ये एक बॉन्ड हो गया, एक ये दोनों बॉन्ड प्लेन पे, और एक बॉन्ड हो गया प्लेन के पीछे, और एक हो गया प्लेन के आगे, ये हो गया प्लेन के आगे। ये हो गया टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर। को ऐसे जोड़ दो, एक टेट्राहेड्रन की तरह दिख रहा है। ओके, और इसका ये बॉन्ड एंगल होता है 109 डिग्री 28 मिनट। ये हो गया इसका बॉन्ड एंगल। स्ट्रक्चर लिख लो इसका, टेट्राहेड्रल, टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर। यहाँ पे अल्केन में हम आ, मीथेन का स्ट्रक्चर बनाकर दिखा दी। तो ऐसा स्ट्रक्चर होता है आपका आ, मीथेन का। कहीं भी अगर एल्केन होगा तो वहाँ पे आपका टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर ही होता है। ओके, तो ये था आपका स्ट्रक्चर ऑफ अल्केन। ओके, तो चलिए, तो आज के लेक्चर में हम क्या-क्या पढ़ा। Hydrocarbon <clears throat> सबसे पहले स्टार्ट किया hydrocarbon, hydrocarbon का सोर्सेज पढ़े, उसके बाद जो है हाँ क्लासिफिकेशन किए तीन पार्ट्स में, एक था आपका सैचुरेटेड, एक अनसैचुरेटेड एंड फिर एरोमेटिक hydrocarbons. ठीक है, तो सबसे पहले हमने सैचुरेटेड hydrocarbons पढ़ा। सैचुरेटेड hydrocarbons में आ, हमने उसको दो पार्ट्स में डिवाइड किया, एक तो open chain saturated hydrocarbon and दूसरा था क्लोज चेन सैचुरेटेड hydrocarbons. ठीक है, तो ओपन चेन सैचुरेटेड hydrocarbon में हमने अल्केन पढ़ा, क्लोज चेन सैचुरेटेड hydrocarbon में हमने साइक्लोप्रोपेन, साइक्लोब्यूटेन ये सब पढ़ा। उसके बाद जो है फिर अनसैचुरेटेड hydrocarbons में ये पढ़ा कि अनसैचुरेटेड hydrocarbons वो होते हैं जिसमें कार्बन कार्बन मल्टीपल बॉन्ड्स होते हैं, वो कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड्स भी हो सकते हैं और कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड्स भी हो सकते हैं। तो ये था अनसैचुरेटेड। उसके बाद जो है हमने स्टार्ट किया एरोमेटिक hydrocarbons. एरोमेटिक hydrocarbon अब किसको बोलते हैं? तो एरोमेटिक hydrocarbons वो होता है जिसमें कम से कम एक हेक्सागोनल रिंग होना चाहिए और उस रिंग में अल्टरनेट डबल बॉन्ड होना चाहिए। अगर अल्टरनेट डबल बॉन्ड प्रेजेंट है हेक्सागोनल रिंग में तभी वो एरोमेटिक hydrocarbon के अंतर्गत आएंगे।
<clears throat> तो एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स का एग्जाम्पल लिया था हमने, benzene, toluene, ethyl benzene etcetera, और भी ले सकते हैं, ठीक है। तो उसके बाद जो है हम फिर स्टार्ट किए एल्केन। एल्केन में जो है <clears throat> एल्केन का एक दूसरा नाम है पैराफिन्स। पैराफिन्स भी कहा जाता है एल्केन को। अब क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये लो रिएक्टिव होता है, इसका रिएक्टिविटी बहुत कम होता है, इसका रिएक्टिविटी बहुत कम होता है। और पैराफिन्स जो है, पैरा वर्ड जो है पेरियम से लिया गया है, जिसका <clears throat> मतलब होता है आपका लिटिल, मतलब बहुत कम या लो, ऐसे बोल सकते हैं। और इधर एफिन्स, एफिन्स का मतलब क्या होता है? रिएक्टिविटी, मतलब बहुत कम रिएक्टिव या बहुत लो रिएक्टिव होता है, इसीलिए इसे पैराफिन्स कहा कहा गया है, ठीक है। और फिर जो है हमने बताया कि एल्केन का जनरल फार्मूला होता है C N H two N plus two, और इसका एग्जाम्पल ले लिया। अगर एक यहाँ पे नंबर ऑफ कार्बन एक लेंगे तो आपका क्या बन जाएगा, सी एच फोर फार्मूला बनेगा, जिसका नाम है मीथेन। मीथेन। अगर नंबर ऑफ कार्बन टू लेंगे तो हाइड्रोजन सिक्स हो जाएगा, तो, तो इसका नेम हो जाएगा इथेन। क्या है? इथेन। और नंबर ऑफ कार्बन थ्री लेंगे तो <clears throat> हाइड्रोजन कितना हो जाएगा, थ्री मल्टीप्लाइड बाय इसका थ्री का दो गुना सिक्स हो गया और प्लस टू एट, तो three C three and H eight हो गया। तो ये हो गया आपका प्रोपेन, ये हो गया प्रोपेन, ये पढ़ा। उसके बाद हमने पढ़ा कि एल्केन का स्ट्रक्चर क्या होता है। तो एल्केन जो है हमेशा सिंगल बॉन्ड का फॉर्मेशन करता है, इसीलिए इसका स्ट्रक्चर जो है टेट्राहेड्रल होता है। तो टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर में जो है इसका बॉन्ड एंगल 109 डिग्री 28 मिनट हो, होता है। तो आज के लेक्चर में हमने इतना पढ़ा, अब फिर जो है नेक्स्ट लेक्चर में इससे आगे कंटिन्यू करेंगे। तो चलिए गाइस, ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहा होगा, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.